नमस्कार, मैं उषा भार्गव, स्वागत है आपका हमारी इस खास रिपोर्ट में। तुर्की और सीरिया में भूकंप से हालात बदतर होते जा रहे हैं। अब तक कुल 9000 से ज्यादा लोग इस विनाशकारी आपदा का शिकार हो चुके हैं। कुदरत का ऐसा कहर बरपा कि मानव जाति की दरकतें हिली की हिली रह गई।
भयंकर त्रासदी से हिले तुर्की, सीरिया। 9000 से ज्यादा जिंदगियों ने तोड़ा दम। 6 फरवरी को आए थे 3 बड़े भूकंप। 3 टेक्टोनिक प्लेट से घिरा तुर्की। ये मंजर, ये तबाही, ये तस्वीर देख आप अपने दांतों तले उंगली दबा लेंगे। भयानक त्रासदी ने लोगों की हंसती खेलती जिंदगी को उजाड़ कर रख दिया है। जो शहर कभी गुलशन हुआ करता था, वहां तबाही का ऐसा मंजर देखकर सभी हैरान हैं। तुर्की सीरिया में 24 घंटे में भूकंप के 7 विनाशकारी झटकों से अब तक कुल 9000 जिंदगियां काल के गाल में समा चुकी हैं। दोनों देशों में करीब 25,000 से ज्यादा लोग घायल हैं। WHO ने जारी किए डराने वाले आंकड़े। मौतों की संख्या में हो सकती है बढ़ोतरी। करीब 8 गुना तक बढ़ सकती है मृतकों की संख्या। बता दें कि भूकंप तब आता है जब पृथ्वी की सबसे बाहरी परत के बड़े टुकड़े अचानक एक दूसरे के पीछे चले जाते हैं। एक सवाल यह भी उठ रहा है कि इन भूकंपों के कारण इतनी मौतें क्यों हुई। एक्सपर्ट के मुताबिक 7.8 तीव्रता वाला भूकंप आधिकारिक रूप से बहुत विनाशकारी श्रेणी में रखा जाता है। एक्सपर्ट का मानना है कि तुर्की का भूकंप एक स्ट्राइक स्लिप भूकंप था। भूकंप ने किया भारी नुकसान। 4000 से ज्यादा इमारतें ध्वस्त, 20,000 से ज्यादा जान जाने का अनुमान। युद्ध स्तर पर चल रहा राहत और बचाव कार्य। भारत समेत कई देश मदद को आए सामने। तुर्की में आए भूकंप के बाद नीदरलैंड के एक वैज्ञानिक का ट्वीट सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल इस ट्वीट में वैज्ञानिक ने तुर्की में बड़ा भूकंप आने की चेतावनी दी थी, जो कि सच साबित हुई। 6 फरवरी को आए थे 3 बड़े भूकंप। सुबह करीब 7.8 तीव्रता का आया भूकंप। कई जिंदगियां भूकंप से तबाह।
ये इतनी बड़ी त्रासदी है कि राष्ट्रपति एर्दोगन ने 7 दिन के राष्ट्र शोक और भूकंप प्रभावित 10 प्रांतों में 3 महीने की आपात स्थिति की घोषणा की है। सवाल ये उठता है कि आखिर इतना भयानक भूकंप कैसे आया?
मालूम हो कि पूरी दुनिया अलग-अलग हिस्सों में बटी हुई है। इन हिस्सों का मिलन एक फॉल्ट लाइन पर होता है, जहां प्लेटें आमतौर पर एक दूसरे से टकराती हैं, लेकिन कभी-कभी तनाव बढ़ जाता है। तब प्लेटें बड़ी मात्रा में ऊर्जा निकालती हैं और एक दूसरे को तेजी से पार करती हैं। इस दौरान दो प्लेटें एक दूसरे को झटका देते हुए दो अलग-अलग दिशाओं में निकल जाती हैं। इसी प्रक्रिया के कारण भूकंप आता है। भूकंप का केंद्र तुर्की में एक प्रमुख शहर और प्रांतीय राजधानी गाजियाटेप के पास था। दक्षिण तुर्की के इस प्रभावित क्षेत्र में कई पुरानी इमारतें थीं जो काफी कमजोर थी। तेज आए जलजलों को ये इमारतें सह नहीं पाई। भूकंप के तेज झटकों से हजारों इमारतें जमींदोज हो गई हैं।
हमारे इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरो।